विदेश से भारत आने वाले लोगों के लिए कौन से दिशा निर्देश हैं जो 25 अक्टूबर 2021 से लागू होंगे? दोस्तों, Ministry of Health and Family Welfare Government of India के अनुसार जो निर्देश दिए गए हैं ये है आपके सामने। दोस्तों, ये है लिस्ट उन देशों की जो कंट्रीज एंड हाई रिस्क पे हैं, ये देश हाई रिस्क पे हैं और वहाँ से जो यात्री आएँगे उनको कुछ एक्स्ट्रा मेजर्स लेने पड़ेंगे। तो वो कौन से हैं? Countries in Europe including UK, South Africa, Brazil, Bangladesh, Botswana, China, Mauritius, New Zealand and Zimbabwe. दोस्तों, ये डेट है 20 अक्टूबर तक की। इसमें आगे भी कंट्रीज ऐड हो सकती हैं या कम हो सकती हैं, इसके लिए आप संपर्क में रहिएगा। और दोस्तों, इन दिशा निर्देशों में एक कैटेगरी ए कंट्रीज की भी दी गई है। ये वो कंट्रीज हैं जिनका Vaccination Certificate इंडिया द्वारा रिकॉग्नाइज है। वो कौन सी कंट्रीज हैं? UK, France, Germany, Nepal, Belarus, Lebanon, Armenia, Ukraine, Belgium, Hungary और सर्बिया। दोस्तों, ये लिस्ट भी अपडेट होगी, आप संपर्क में रहिएगा, चैनल से अपडेटेड रहिएगा। दोस्तों, ये जो दिशा निर्देश हैं इन्हें हम एल्गोरिथम की मदद से या इस टेबल की मदद से समझ सकते हैं। जितने भी इंटरनेशनल अराइवल्स हैं, बाहर से आने वाले जितने भी यात्री हैं, उन्हें सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भरना होगा और ये मैंडेटरी है, और साथ में नेगेटिव आरटीपीसीआर टेस्ट रिपोर्ट भी अपलोड करनी होगी। एयरलाइंस जो हैं उन्हें इंश्योर करना होगा कि नेगेटिव आरटीपीसीआर रिपोर्ट जरूर वो आश्वस्त कर लें। बात आती है जो travellers बाहर से आ रहे हैं। एक तो travellers वो जो हाई रिस्क कंट्रीज से या रिस्क वाली कंट्रीज से आ रहे हैं, और एक वो travellers जो दूसरी कंट्रीज से आ रहे हैं जो रिस्क में नहीं आती हैं। और दोस्तों, ये लिस्ट अपडेट होती रहेगी जैसा मैंने आपको बताया है। तो पहले हम बात करेंगे travellers जो रिस्क वाली कंट्रीज पे आती हैं। यहाँ पर वापस दो कंडीशन आ सकती है कि travellers belonging to category A countries, जो लिस्ट दी हुई है उसकी बात हो रही है। जो ट्रेवलर आता है या तो फुली वैक्सीनेटेड है, अगर वो फुली वैक्सीनेटेड है तो उसको 14 दिन का सेल्फ हेल्थ मॉनिटरिंग की आवश्यकता है। उसके बाद भी अगर उसको सिम्टम डेवलप होते हैं 14 दिन के अंदर आने के बाद, और या फिर वो रिपीट टेस्टिंग के बाद पॉजिटिव आता है, कोरोना पॉजिटिव, तो उसको इमीडिएटली रिपोर्ट करना है 1075 पर या स्टेट हेल्पलाइन नंबर पर। इसी कंट्रीज से।
जो दूसरे आ रहे हैं लोग travellers जो पार्शियली वैक्सीनेटेड हैं या वैक्सीनेटेड नहीं है, उन्हें आने के बाद क्या करना होगा? आने के बाद कोविड 19 टेस्ट करवाना पड़ेगा, सात दिन का होम क्वारंटाइन रखना पड़ेगा और वापस रीटेस्ट करना पड़ेगा आठवें दिन। एंड if negative, अगर नेगेटिव है तो उनको सात दिन के लिए वापस सेल्फ हेल्थ मॉनिटरिंग करनी होगी। और वही नीचे वाली कंडीशन अगर डेवलप होते हैं सिम्टम चौदह दिन के बाद तो उन्हें रिपोर्ट करना है। ये है रिमेनिंग कंट्रीज जिनकी लिस्ट ऐड हो सकती है। अगर फुली वैक्सीनेटेड है तो इन्हें ये फॉलो करना होगा, अगर पार्शियली वैक्सीनेटेड है तो भी इन्हें ये फॉलो करना होगा। अब हम बात करेंगे वो कंट्रीज जो रिस्क जोन में नहीं आती हैं। इसमें फिर दो तरह के हैं, travellers belonging to category A countries जो मैंने लिस्ट आपको बताई थी, इन्हें सिर्फ चौदह दिन की हेल्थ मॉनिटरिंग की जरूरत है और जो रिमेनिंग कंट्रीज भी हैं इन्हें भी सिर्फ चौदह दिन की हेल्थ मॉनिटरिंग की जरूरत है। लेकिन दोनों कैटेगरीज में अगर सिम्टम डेवलप होते हैं चौदह दिन में आने के बाद या पॉजिटिव आते हैं तो उन्हें इमीडिएटली रिपोर्ट करना है, इमीडिएटली रिपोर्ट करना है नियरेस्ट हेल्थ फैसिलिटी या फिर 1079 पर या फिर स्टेट हेल्पलाइन पर। तो दोस्तों ये है दिशा निर्देश। इसी तरह के नए अपडेट के साथ एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।